नमस्कार दोस्तों, NK monitor यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आचार्य Chanakya ने अपने नीति शास्त्र में स्त्री और पुरुष के संबंध और रिश्तों को लेकर कई बातों का खुलासा किया है। chanakya niti के अनुसार स्त्री पुरुष के बीच सफल संबंध तभी बनते हैं जब वो इन नियमों का पालन अपने जीवन में करते हैं। दोस्तों, जो भी स्त्री पुरुष इन नियमों का पालन कर लें, उनकी जिंदगी में सुख बना रहता है और वो हमेशा साथ रहते हैं। नीति शास्त्र के ये नियम वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भी प्रासंगिक हैं, जहां रिश्तों का अंत हो जाता है और वैवाहिक गठबंधन में भी स्त्री और पुरुष कम वक्त ही साथ रह पाते हैं। स्त्री और पुरुष के बीच रिश्ता हमेशा बना रहे और जिंदगी खुशनुमा रहे, उसके लिए नीति शास्त्र में बताई गई इन बातों का पालन ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही कुछ बातों के बारे में बताएंगे और वीडियो के अंत में एक ऐसी बात भी बताएंगे जिसे जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, भरोसा। दोस्तों, आचार्य Chanakya बताते हैं, प्यार के रिश्ते में बंधे लोगों को एक दूसरे पर भरोसा होना बेहद ज़रूरी है। अगर ये भरोसा खो जाए तो फिर जीवन में बस परेशानी ही परेशानी होती है। ऐसे स्त्री पुरुष घर से बाहर भरोसे और प्यार की तलाश में निकल जाते हैं और अवैध रिश्तों के फेर में बंध जाते हैं। नंबर दो, सादगी। दोस्तों, Chanakya के अनुसार स्त्री और पुरुष के बीच प्रेम सादगी से भरा होता है। रिश्तों में दिखावा और सिर्फ खुद के बारे में सोचने से सिर्फ नुकसान ही होता है। ऐसे स्त्री पुरुष संबंध जो मतलबी हों सिर्फ वक्त के साथ खत्म हो जाते हैं और प्रेम छूमंतर हो जाता है। प्यार में दिखावा कभी ना करें और खुद के बारे में ना सोचें। नंबर तीन, आज़ादी। दोस्तों, Chanakya बताते हैं, स्त्री और पुरुष संबंध बनाते वक्त एक दूसरे की भावना और खुशियों का ध्यान रखें, ये भी जरूरी है। एक स्त्री की भावना का ख्याल रखने वाला पुरुष हमेशा ही स्त्री के मन में जगह पाता है। बिल्कुल वैसे ही पुरुष की खुशी का ध्यान रखने वाली स्त्री को भी पुरुष का साथ हमेशा के लिए मिलता है। नंबर चार, मीठी बोली। दोस्तों, Chanakya के अनुसार ऐसी स्त्री जो हमेशा गुस्सा करे या ऐसा पुरुष जो हमेशा अपशब्द बोले, कभी भी अच्छे रिश्ते नहीं बना सकते। वाणी आपके चरित्र को उजागर करती है। ऐसी स्त्री और पुरुष जिनमें क्रोध पर काबू करने की शक्ति ना हो, वो कभी अच्छे साथी नहीं हो सकते, क्योंकि ऐसे स्त्री और पुरुष संयमित भी नहीं होते।
नंबर पाँच, सीक्रेट। दोस्तों, Chanakya के अनुसार स्त्री और पुरुष अपने सीक्रेट किसी के साथ साझा ना करें। ऐसा करने पर कोई भी इन बातों को सार्वजनिक करके समाज में आपकी इज्जत के साथ खिलवाड़ कर सकता है। स्त्री और पुरुष एक दूसरे के सम्मान का ध्यान रखते हुए अपने निजी पलों और निजी बातों को एक दूसरे तक ही सीमित रखें। बहरहाल दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.